दोस्तों बहुत बार कई friend की status हमारे whatsapp पर show नहीं करती है तो ऐसी condition में जिस भी friend की status हमारे whatsapp पर show नहीं कर रही है उस friend का mobile लेकर की ये confirm करेंगे कि उसके mobile phone में हमारा जो number है वो save है या नहीं अगर उसके mobile में हमारा जो number है वो save है whatsapp का तो हम अपने WhatsApp को सबसे पहले open करेंगे और open करने के बाद यहाँ पर जो हमें status टैप दिखाई दे रहा है यानि कि status का option इस पर टैप करके इसे select करेंगे उसके बाद देखेंगे कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जाने या जाने में उस friend की तरफ से आने वाले status को हमने mute किया हुआ है अगर mute किया हुए है तो उस पर tap and hold करके unmute कर देंगे लेकिन अगर ऐसी कोई बात नहीं है तो फिर से friend का mobile लेंगे और friend का mobile लेकर के WhatsApp open करके status वाले टैप में जा करके उपर जो त्री dots है right side में इस पर tap करेंगे और यहां से status privacy का option select कर लेंगे फिर यहां पर आपको तीन options दिखाई देंगे my contacts accept and only share with का तो यहां से my contacts का option आप select कर लेंगे या फिर अगर my contacts accept के साथ में रहना चाहते हैं तो अपना number इस list में से remove कर देंगे तो my contacts का option यहां से select कर लेंगे उसके बाद done कर देंगे और done करने के बाद जो आने वाली नई status होगी वो आपको show होने लग जाएगी तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग मैं आप से मिलता हूं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए